दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं basal ganglia. इस वीडियो के अंदर बहुत आसान तरीके से समझेंगे कि basal ganglia होता क्या है, कैसे बनता है, क्या इसके पार्ट हैं और जो इसके एंड जो आपके एफरेंट और इफरेंट फाइबर हैं, ट्रैक्ट हैं, वो भी इनको इस वीडियो के अंदर हम बहुत आसान तरीके से समझेंगे क्या उनका फंक्शन है। तो सबसे पहले बात आती है दोस्त, basal ganglia होता क्या है। basal ganglia क्या होता है कि आपका जो कोर्टेक्स होता है सेरिब्रम, उसके दो आउटर जो एरिया होता है उसको हम ग्रे मैटर बोलते हैं, जिसके अंदर ज़्यादातर न्यूक्लियस होते हैं। जो वाइट मैटर होता है एक्सोन वाला पार्ट, उसको हम इनसाइड होता है वो। लेकिन कई बार कुछ जो वाइट मैटर होता है उसके अंदर कुछ पैच मिलते हैं, छोटे छोटे पार्ट ग्रे मैटर के, उसको हम अलग से नाम दे देते हैं दोस्त, उसको बोलते हैं हम basal ganglia. ठीक है, basal ganglia क्या बोलते हैं? White grey matter in white matter. Simple सा याद रखना आपको, grey matter in white matter ही आपका basal ganglia होता है। इसके बाद आती है दोस्त इसके पार्ट। तो पार्ट समझने के लिए मेन जो इसका कंपोनेंट होता है वो होता है कॉर्पस स्ट्राइटम। वो कहाँ पर लाई करता है? जो इंटरनल कैप्सूल होता है, जो आपके असेंडिंग और डिसेंडिंग ट्रैक्ट आपके जो पाथवे है वो लेके जाता है ब्रेन तक, उसके दो साइड दो साइड में हम डिवाइड करते हैं। ये जो ऊपर वाला साइड है इस ये होता है Caudate Nucleus, Caudate Nucleus. और जो इस साइड वाला पार्ट है ये होता है lentiform nucleus. Lentiform nucleus को हम फिर से दो पार्ट में डिवाइड करते हैं दोस्त, मीडियली ग्लोबस पैलिडियम, लेटरली आपका putamen. दोनों को हम एक नाम दे देते हैं lentiform nucleus. और इन दो Caudate Nucleus और जो आपका lentiform nucleus है, इन दोनों को हम एक नाम देते हैं कॉर्पस स्ट्राइटम, नॉर्मल स्ट्राइटम भी बोलते हैं। तो ये इसके हुए पार्ट। उसके बाद दोस्त आता है हमारा जो बाकी पार्ट है, मेन पार्ट हुआ कॉर्पस स्ट्राइटम। इसको मेन जो basal ganglia उसको दो पार्ट डिवाइड करते हैं हम, एक एनाटॉमिकल कंपोनेंट या एनाटॉमिकल पार्ट और एक आपका फंक्शनल कंपोनेंट। तो corpus striatum, claustral and amygdaloid body होता है, वो हम करते हैं एनाटॉमिकल कंपोनेंट के अंदर। और जो बाकी बच गए तीन, substantia nigra, subthalamus, red nucleus, इन तीनों को मिला के छः के छः को हम करते हैं फंक्शनल कंपोनेंट के अंदर। ठीक है, तो ये हुए पार्ट, छः पार्ट आपको याद रखने सिंपल तरीके से। उसके बाद हम आते हैं दोस्त जो इसका एफरेंट फाइबर है। देखिए इनको समझने से पहले हमें क्या पता होना चाहिए, इसके फंक्शन यदि हम जान लेंगे ना तो इनको हम बहुत आसान तरीके से हम समझ पाएंगे एफरेंट और इफरेंट फाइबर को। तो फंक्शन क्या होता है, जो planning and programming of voluntary movement होता है ना, वो आपका कंट्रोल करता है basal ganglia. पहले प्लान करता है फिर उसको प्रोग्राम करता है। उसके बाद speed and range of movement, ये भी कंट्रोल करता है basal ganglia. Alter muscle tone, prevent unwanted muscle activity, ये तीन फंक्शन है ना, तीनों फंक्शन करते हैं basal ganglia के। मतलब मेन हो गया स्किल्ड टाइप के मूवमेंट, आपके स्पीड कंट्रोल करना, प्लान करना, प्रोग्राम करना, ये बहुत ज़रूरी होता है किसी भी एक्शन को, एक स्किलफुल एक्शन को परफॉर्म करने के लिए। तो इस काम में हेल्प करते हैं दो टाइप की फाइबर दोस्त, एक एफरेंट जो सिग्नल लेके आते हैं, एक इफरेंट जो सिग्नल यहाँ से जाते हैं। तो एफरेंट फाइबर आते हैं तीन टाइप के दोस्त, कॉर्टिकोस्ट्राइट, थैलेमोस्ट्राइट, नाइग्रोस्ट्राइट। देखिए स्ट्राइट मतलब आपका कॉर्पस स्ट्राइटम, और जो आपका कॉर्टिको मतलब कॉर्टेक्स, thalamus मतलब थैलेमो मतलब thalamus, नाइग्रो मतलब जो आपका ये वाला पार्ट है, सबस्टे आपका इधर से आता है सब्सटेंशिया नाइग्रा से, वो आपका नाइग्रोस्ट्राइट फाइबर। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसी फाइबर की, नाइग्रोस्ट्राइट फाइबर की। तो सब्सटेंशिया नाइग्रा होता है ना, वहाँ से आपका जाता है पाथवे जो putamen होता है वहाँ तक। putamen भी आपका कॉर्पस स्ट्राइटम का पार्ट है, इसको हमने नाइग्रोस्ट्राइट फाइबर बोला है। और ये क्या करता है, डोपामीन सिंथेसाइज होता है, वो इसका मेन, इस पाथवे का मेन वो होता है, क्योंकि जो पार्किंसन डिजीज़ होती है उसके अंदर ये पाथवे आपका डीजनरेट कर जाता है या काम डैमेज हो जाता है, उसकी वजह से डोपामीन की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से पार्किंसन जो डिजीज़ होती है वो इसकी पैथोलॉजी का मेन जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो आपका नाइग्रोस्ट्राइट फाइबर। उसके बाद जो सेकंड था वो था थैलेमोस्ट्राइट फाइबर। थैलेमो मतलब thalamus, तो thalamus है, thalamus से आपको putamen से तो फाइबर जा ही रहे हैं इंटरनल कैप्सूल के थ्रू, और कुछ फाइबर आपके डायरेक्ट आपके जो Caudate Nucleus है वहाँ पर जा रहे हैं, ये वाले देखिए, तो इसको बोलते हैं हम थैलेमोस्ट्राइट फाइबर, समझे। और तीसरा जो फाइबर है वो नाम है कॉर्टिकोस्ट्राइट। कॉर्टिकोस्ट्राइट मतलब कोर्टेक्स से आएंगे, कोर्टेक्स है, कोर्टेक्स से आए आपके putamen पे, देखिए ये वाले, ये थ्रू एक्सटर्नल कैप्सूल, ये आपका दोनों एक्सटर्नल कैप्सूल के थ्रू आते हैं, और इसको हम बोलते हैं कॉर्टिकोस्ट्राइट फाइबर, और putamen में जाके एंड होते हैं। तो तीन टाइप से सिग्नल भेजता है, कोर्टेक्स भेजता है, thalamus भेजता है, और आपका सब्सटेंशिया नाइग्रा से सिग्नल जाता है, जिससे इनको एक इन्फॉर्मेशन दी जाती है, आपको ये प्रोग्राम करना है, ये स्किल मूवमेंट करना है। उसके बाद आता आपके जो इफरेंट, जो ये खुद यहाँ से भेजता है एक्शन को परफॉर्म करने के लिए, वो कौन से कौन से होते हैं दोस्त। देखिए जो आपका ये वाला फाइबर है, ये वाला, ठीक है, मान लीजिए ये हो गया आपका putamen globus pallidum वाला, तो यहाँ पर आपके ये thalamus है, ये सब सब थैलेमिक न्यूक्लियस है, ये आपका कोर्टेक्स है। तो यहाँ से जो न्यूरॉन है वो आपका सब्सटेंशिया नाइग्रा में जाएगा, रेटिकुलर फॉर्मेशन है उसमें यहाँ से सिग्नल जाता है, रेड न्यूक्लियस को जाता है, सब थैलेमिक न्यूक्लियस को जाता है, और आपका जो thalamus है उसको जाता है।
और thalamus से आपका कोर्टेक्स के अंदर जाता है, जिसके बाद आपका सिग्नल आपको जो एक्शन करवाना है उसको लास्ट में कोर्टेक्स सिग्नल भेजता है। तो जो एफ एल और ए एल है जिसके थ्रू आपका जो ये basal ganglia है वहाँ से thalamus को सेंसेशन भेज दी जाती है। एफ एल मतलब आपका फेसिकुलस लेंटिकुलरिस, ए एल मतलब अंसा लेंटिकुलरिस। ये दोनों आपके इन दोनों को सिग्नल भेजते हैं। तो ये सिग्नल भेजने के बाद आपके जो एक्शन होते हैं वो आपको स्पीड कंट्रोल करते हैं और आपका मसल टोन को अल्टर करता है। तो उसको हम बोल सकते हैं कि जो स्किलफुल वॉलेंट्री मूवमेंट है उसको कंट्रोल करता है इन पाथवे के हेल्प से। एक आपको स्टेम से नाइग्रा को सिग्नल भेज के, रेटिकुलर फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट करके, रेड न्यूक्लियस को सिग्नल भेज के, सब थैलेमिक न्यूक्लियस को, thalamus को और लास्ट में कोर्टेक्स को। तो ये पांच रीजन है जहाँ पर एफरेंट फाइबर भेजता है और ये अपने जो फंक्शन है, जो मेन फंक्शन है उसको परफॉर्म करता है। तो दोस्त ये हमें पढ़ समझना है basal ganglia के अंदर। तो हमने क्या क्या समझा इस वीडियो के अंदर, फिर से मैं आपको रिकैप कर देते हैं। सबसे पहले हम समझा था कि दोस्त basal ganglia होता क्या है। उसके बाद हमने समझा था कि ये इसके पार्ट कौन से कौन से होते हैं, एनाटॉमिकल और फंक्शनल। उसके बाद हमने दोस्तों देखा था कि आपका जो एफरेंट फंक्शन होते हैं वो कौन से कौन से होते हैं। उसके बाद एफरेंट फाइबर कहाँ कहाँ से ले जाते हैं जो इन सिग्नल भेजता है। और उसके बाद यहाँ से आपके एफरेंट जाने के बाद इफरेंट फाइबर भेजता है basal ganglia इन जो ट्रैक्ट हैं या इन स्ट्रक्चर की हेल्प से, और अपने जो फंक्शन है इनका जो एक्शन है वो परफॉर्म करता है। तो दोस्तों होप कि इस वीडियो से आपको एक अच्छा खासा आइडिया लग गया होगा basal ganglia के बारे में, जिससे आप इससे रिलेटेड एमसीक्यू भी सोल्व कर सकते हो। और जो आपका यदि फर्स्ट ईयर के अंदर लॉन्ग क्वेश्चन आता है तो आप इसको लिख भी सकते हो। पहले आपको इस डेफिनेशन लिखनी है, फिर उसका टाइप लिखने हैं, फिर डायग्राम बनाना है उसका, फिर उसको डिवाइड करना है, उसके बाद आपको उसके एक्शन लिख सकते हो आप, फंक्शन क्या है, उसके बाद आप उसका एफरेंट फाइबर लिख सकते हो, और लास्ट में आप इफरेंट फाइबर ऐसे डायग्राम की हेल्प से और बाद में उसको हम सम लिख के हम उसको बता सकते हैं। तो दोस्त होप कि इस वीडियो से आपको फ़ायदा ज़रूर हुआ होगा। और यदि आप अभी तक वीडियो देख रहे हो दोस्त तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो को अभी ज़रूर लाइक करें, जिससे जो मेरे एफर्ट थे आपको समझाने में वो मुझे लगेगा कि हाँ सफल रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you, bye.